अब हम परिवहन की तीसरी महत्वपूर्ण विधा या साधन, जिसे हम वायु परिवहन कहते हैं, उस पर चर्चा कर लेते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि वायु परिवहन जो है वो परिवहन का एक तीव्रगामी, अत्यंत तीव्रगामी हम कह सकते हैं साधन है, या हम कहें कि जो इतनी बड़ी दुनिया है उसको हमने इस वायु परिवहन के माध्यम से ही बहुत सीमित कर दिया है, बहुत छोटा कर दिया है। मतलब इसके एक छोर से दूसरे छोर तक जो पहुंचना है वो हमारे लिए अभी बहुत ही आसान हो गया है, सिर्फ और सिर्फ इसी वायु परिवहन के माध्यम से। तो न केवल ये वायु परिवहन जो है वो तीव्रतम साधन है, हम कह सकते हैं कि ये एक आरामदायक और प्रतिष्ठित परिवहन का साधन भी है। और इसके माध्यम से हम देखते हैं कि जितने भी जो दुर्गम स्थान हैं, चाहे वो ऊंचे ऊंची पर्वत श्रृंखलाएं हों, मरुस्थलीय क्षेत्र हों या दलदली वन क्षेत्र हों, घने वन आच्छादित क्षेत्र हों या बहुत लंबा जो समुद्री रास्ता है, इन सभी को हम वायु परिवहन के माध्यम से इस मार्ग के द्वारा तय कर सकते हैं, या इसके लिए एक ये बहुत मुश्किल कार्य नहीं रह जाता है। वायु परिवहन ने इन रास्तों को भी तय करना आसान बना दिया है। और जब हम बात करें भारत की, तो हम देखते हैं कि भारत जैसे एक विशाल देश में, विशाल आकार वाले देश में हम देखते हैं कि ये और महत्वपूर्ण हो जाता है या इसकी महत्ता जो है वो यहाँ पर और बढ़ जाती है, क्योंकि इसका आकार विशाल है। यहाँ पर स्थलाकृति संबंधी बहुत अधिक भिन्नताएं देखने को मिलती हैं और स्थलाकृति के साथ-साथ जलवायु संबंधी विविधता भी देखने को मिलती है। जहाँ उत्तर की तरफ ऊंचे-ऊंची पर्वत श्रृंखलाएं हैं, हिमालय जो है वो स्थित है। दक्षिण की तरफ प्रायद्वीपीय स्थिति, जिसके तीन ओर जो है ये समुद्र से घिरा हुआ है। पश्चिम की तरफ हम बात करें तो विशाल मरुस्थल है और पूर्वी, उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं वो भी घने वना वनाच्छादित और ऊंचे ऊंची पर्वत श्रृंखलाएं वाला क्षेत्र हमें देखने को मिलता है। तो इतनी सारी विविधता के कारण भारत जैसे विशाल देश के लिए और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और हम ये देखेंगे कि ये जो पूरा वायु परिवहन है, चाहे हम विश्व के संदर्भ में बात करें या हम भारत के संदर्भ में बात करें, तो इसने दूरियों को घटाकर समय को बहुत ही कम कर दिया है। जहां हम देखेंगे कि आ, हम दिल्ली तक की यात्रा कर रहे हैं, आप रायपुर से दिल्ली तक की यात्रा कर रहे हैं, अगर आप ट्रेन के माध्यम से कर रहे हैं तो लगभग 24 घंटे का समय लगता है आपको। और यदि आप वहीं फ्लाइट से ये परिवहन करते हैं या फ्लाइट्स के माध्यम से आप उस स्थान तक जाते हैं, दिल्ली तक जाते हैं, तो हम देखेंगे कि मात्र दो घंटे में आप वहाँ तक की यात्रा कर सकते हैं। तो क्या देख रहे हैं हम? हमने दूरियों को जो है वो सिमटा कर कम करके समय को भी बहुत घटा दिया है, समय को भी बहुत कम कर दिया है। अब भारत में हम बात करें तो भारत में वायु परिवहन की शुरुआत जो है वो 1911 में हुई। 1911 में और तब जो है वो इलाहाबाद से नैनी के बीच लगभग 10 किलोमीटर का जो मार्ग है वो इस <clears throat> वायु परिवहन के लिए किया गया और तब ये वायु परिवहन जो है वो इलाहाबाद से नैनी के बीच डाक प्रचालन जो है उसे संपन्न करने के लिए किया गया था। लेकिन इसका वास्तविक रूप में यदि हम विकास देखें तो ये देश की स्वतंत्रता के बाद वायु परिवहन का वास्तविक रूप से विकास हुआ है। और जब उन्नीस सौ तिरपन में वायु यातायात जो सेवाएँ हैं, इन सेवाओं का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया हमारे देश में, तब इसका वास्तविक रूप में विकास हुआ। और उस समय 1953 में हम देखेंगे कि इसके दो राष्ट्रीयकरण करने के बाद इसके दो स्वतंत्र निगम जो हैं वो स्थापित किए गए। पहला एयर इंडिया इंटरनेशनल, और ये जो निगम था ये पूरे देश का जो अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवा वाला जो क्षेत्र था वहाँ पर ये कार्य करता है। मतलब जो अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवाओं का संचालन करता है वो है एयर इंडिया इंटरनेशनल, और दूसरा इसका निगम है इंडियन एयरलाइंस। ये इंडियन एयरलाइंस के माध्यम से, या हम कहें कि ये जो निगम है ये जितनी भी घरेलू विमान सेवाएँ सेवाएँ हैं उसका संचालन करता है। या हम कहें कि घरेलू विमान सेवाओं का की जो बागडोर है वो इस निगम के अंतर्गत या इसे सुपुर्द कर दी गई।
इंडियन एयरलाइंस का इतिहास 1911 में भारत में वायु परिवहन सेवा की शुरुआत इलाहाबाद से नैनी के बीच की गई थी, इसकी चर्चा हमने की है, जो डाक सेवा के लिए की गई थी। और 1947 वायु परिवहन जो है वो मुख्यतः चार प्रमुख कंपनियों, Indian National Airways, Tata Sons Limited, Air Services of India तथा दक्कन एयरवेज द्वारा उपलब्ध कराई जाती थी।
1972 में हम देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन प्राधिकरण, जिसे IAAI के नाम से भी जाना जाता है, को दिल्ली में स्थापित किया गया। और ये जो प्राधिकरण है वो भारत में कुल जो पाँच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं, जिसमें पहला है आपका मुंबई, जिसे छत्रपति शिवाजी कहा जाता है, छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता है। दूसरा दिल्ली इंदिरा गांधी एयरपोर्ट, तीसरा कोलकाता नेताजी सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट, फिर है चेन्नई जिसे मीनाम्बकम, और पांचवा है तिरुवनंतपुरम। ये सभी जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं इस प्राधिकरण के, ये यहाँ पर स्थापित किए गए हैं और यहाँ पर वायु यातायात के लिए जो बेहतर सुविधाएँ उपलब्ध कराने की जो जिम्मेदारी है वो इन्हें सौंपी गई है। अब इसके बाद हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो हम देखेंगे कि वर्तमान समय में जो इंडियन एयरलाइंस हैं इसके वायु मार्गों की जो लंबाई है वो 69 करोड़ किलोमीटर हमें मिलती है अपने देश में। इसके बाद देखेंगे कि 1987 1987 में हम देखें कि पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड जो है इसकी स्थापना की गई, या तब से ये हेलीकॉप्टर सेवाएँ देने के लिए ये संस्थान जो है वो कार्यरत है। और मुख्य रूप से ये हेलीकॉप्टर सेवा जो है वो पेट्रोलियम सेक्टर को आ, सेवा देने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन वर्तमान समय में हम देखेंगे कि भारत के जितने भी जो ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र हैं, जो दुर्गम स्थान हैं, दलदली क्षेत्र हैं या हम कहें घने वन आच्छादित क्षेत्र हैं, वहाँ पर भी मुख्य रूप से पर्यटकों को सेवा देने के लिए या आंतरिक रूप से वहाँ पर परिवहन के लिए ये हेलीकॉप्टर सेवाएं जो हैं वो कार्यरत हैं। जिसमें यदि हम राज्यों की बात करें तो मुख्य राज्य जो हैं वो पूरे उत्तर पूर्वी राज्य इसके अंतर्गत आते हैं, चाहे हम अरुणाचल प्रदेश की बात कर लें, हम असम की बात कर लें, हम सिक्किम की बात कर लें, फिर है आपका जम्मू कश्मीर, उत्तर के पर्वतीय राज्यों की हम बात करेंगे तो इसमें आ जाता है जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जितने भी इनके आंतरिक जो क्षेत्र हैं वहाँ पर ये हेलीकॉप्टर सेवा जो है वो कार्यरत है और यहाँ पर ये सेवाएं, सेवाओं को देने का कार्य करता है। अब थोड़ा हम और आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि 4 अक्टूबर 2012, 4 अक्टूबर 2012 को भारत सरकार ने नागरिक उड्डयन जो मंत्रालय होता है इसके प्रस्ताव पर 5 घरेलू हवाई अड्डों को भी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का दर्जा दिया है। और इसमें जो हवाई अड्डे आते हैं वो हैं लखनऊ, वाराणसी, तिरुचिरापल्ली, कोयम्बटूर और मंगलुरु। इससे देश में जो अंतर्राष्ट्रीय, कुल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं उनकी संख्या बढ़कर 25 हो गई है।
हैदराबाद एवं बेंगलुरु को अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ग्रीनफील्ड हवाई अड्डों के रूप में विकसित किया जा रहा है। भारत में हैदराबाद का राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा एशिया का प्रथम ग्रीन एयरपोर्ट है। जुलाई 2012 में जोधपुर हवाई अड्डे को भी ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट के रूप में विकसित करने की अनुमति भारतीय वायुसेना द्वारा प्रदान कर दी गई है।
ग्रीन एयरपोर्ट से तात्पर्य होता है ऐसे हवाई अड्डे जहाँ पर कार्बन उत्सर्जन को कम करने संबंधी विधियों को प्रयोग में लाया जाता है। तो आपसे छोटे प्रश्न के रूप में पूछा भी जा सकता है कि कौन-कौन से एयरपोर्ट जो हैं उनको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ग्रीन फील्ड हवाई पोर्ट या अड्डे के रूप में विकसित किया जा रहा है। हम एक नज़र डाल लेते हैं मुक्त आकाश नीति क्या है। मुक्त आकाश नीति भारतीय निर्यातकों को मदद देने के लिए तथा उनके निर्यात को प्रतियोगितापूर्ण बनाने के लिए सरकार ने अप्रैल उन्नीस में नौ भार के लिए एक मुक्त आकाश नीति प्रारंभ की थी। इस नीति के अंतर्गत विदेशी एयरलाइंस या निर्यातकों का संगठन कोई भी मालवाहक वायुयान देश में ला सकता है।
हमने परिवहन के अलग-अलग विधाओं या साधनों के बारे में अभी विस्तृत चर्चा की। अब परिवहन के साथ-साथ हम बात करते हैं संचार पर। परिवहन जो था वो व्यक्तियों को या वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का कार्य करता है और संचार के माध्यम से हम अपने संदेश या सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर या एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। तो यदि हम बात करें तो प्राचीन समय से यदि हम देखें कि संचार के या संदेशों को एक स्थान से दूसरे स्थान स्थान तक पहुंचाने के लिए किनका प्रयोग किया जाता था, तो हम देखते हैं कि शंख की ध्वनि या ढोल और नगाड़े बजाकर, धुएँ के माध्यम से, या फिर जो घुड़सवार होते हैं तो तेज धावक जो घुड़सवार होते हैं उनके माध्यम से, और इन सब के भी अलावा जो पशु पक्षी हैं जिसमें मुख्य रूप से कबूतर जो हैं इनका प्रयोग किया जाता था संदेशों को या सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने के लिए। लेकिन अब जैसे जैसे हम विकास की हर दशा को, हर पड़ाव की तरफ आगे बढ़ते गए तो हम देखते हैं कि आधुनिक युग में हमने नई नई टेक्नोलॉजी का विकास कर लिया है और ये जो संचार के माध्यम थे वो बहुत पीछे छूट गए हैं। और अब तो हम यहाँ तक देखते हैं कि फ़ोन भी जो है वो एक पुरानी बात हो गई। अब हम मोबाइल में भी या हम कहें कि इंटरनेट के माध्यम से हम त्वरित जो है इस टाइप के संचार के साधनों का प्रयोग करते हैं जिसमें विद इन अ सेकेंड जो है वो हमारी बातें, हमारी हमारे जो मैसेजेस, संदेश जो हैं वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक या एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंच जाती हैं।
हम टेलीविज़न के माध्यम से देखते हैं कि कोई एक संदेश या एक सूचना को एक ही समय में एक देश में अलग-अलग स्थानों पर बैठे व्यक्तियों तक वो संदेश जो है वो पहुंचाया जा सकता है। तो आधुनिक युग में हमने बहुत ज़्यादा विकास कर लिया है, अपनी टेक्नोलॉजी को बहुत ज़्यादा विकसित कर लिया है और इसी तारतम्य में हम देखते हैं कि हमने संचार के साधनों को भी बहुत ज़्यादा विकसित कर लिया है। अब यदि हम बात करें कि संचार के साधनों के, तो इसके दो प्रकार के होते हैं। पहला व्यक्तिक जनसंचार या व्यक्तिक संचार प्रणाली और दूसरी जनसंचार प्रणाली। तो व्यक्तिक जनसंचार प्रणाली जो होती है, इसमें हम देखेंगे कि हम एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक संदेशों को संदेशों का आदान प्रदान करते हैं। और इसके प्रमुख माध्यम कौन-कौन से हो सकते हैं? तो जैसे हम एक दूसरे को पत्र भेजते हैं, इसके अलावा हम दूरभाष के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से या फैक्स के माध्यम से, ये जो संचार के साधन हैं वो व्यक्तिक संचार के माध्यम होते हैं। अब जनसंचार प्रणाली क्या होती है? तो व्यक्तिक संचार प्रणाली में तो हम व्यक्तिगत संदेशों के आदान प्रदान की बात कर रहे हैं और जनसंचार प्रणाली मतलब एक ही समय में कई व्यक्तियों तक सूचनाओं का पहुंचना या संदेशों का आदान प्रदान होना जनसंचार प्रणाली के अंतर्गत आता है। और इस जनसंचार प्रणाली के लिए कौन-कौन से जो साधन हैं वो उपयोग किए जाते हैं? तो ये हो गया आपका, हम जैसे बात कर ले टेलीविज़न की, हाँ, इंटरनेट की, ये सभी जो हैं वो आपके, या हम बात कर लें श्रव्य माध्यम में रेडियो की, ये सभी जो हैं वो जनसंचार प्रणाली के अंतर्गत आते हैं। और इन सब के अलावा जो बहुत से समाचार पत्र या पत्रिकाएं प्रकाशित होती हैं, इनके माध्यम से भी हम बहुत लोगों तक एक सूचनाओं को पहुंचा सकते हैं, इनका आदान प्रदान कर सकते हैं। तो बच्चों, ये हो गई बात संचार प्रणाली के प्रकारों की, जिसमें हमने देखा कि व्यक्ति संचार या जनसंचार। इसमें भी हमने माध्यमों पर बात की। तो आइए हम देखते हैं कि हमने देखा था अभी जैसे श्रव्य माध्यम है, तो रेडियो जो है वो एक श्रव्य माध्यम है, इसमें हम पिक्चर नहीं देख सकते, ये हमें सुनाई देगा। और इस रेडियो के, रेडियो जैसे श्रव्य माध्यम से हम एक मैसेज को कई व्यक्तियों तक पहुंचाते हैं। तो जब हम रेडियो की बात कर रहे हैं तो हम देखते हैं कि रेडियो प्रसारण की जो शुरुआत है वो भारत में 1920 में हुई और पहला जो कार्यक्रम है वो 1923 में मुंबई जो है, मुंबई के रेडियो क्लब के द्वारा की गई।
उसके बाद फिर हम आगे बढ़ें तो हम देखते हैं 1927 में मुंबई और कोलकाता से निजी स्वामित्व वाले दो ट्रांसमीटर जो हैं वो प्रसारित किए जाते थे। इसके बाद 1930 में ये जो ट्रांसमीटर्स थे उनको भारत सरकार ने अपने नियंत्रण में ले लिया और 1936 में इन ट्रांसमीटर का नाम बदलकर ऑल इंडिया रेडियो कर दिया गया। तो बच्चों, आपको ध्यान में रखना होगा, यदि आपसे छोटे प्रश्न के रूप में पूछा जाए कि ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब की गई तो उसमें आपका उत्तर होगा 1936। फिर जो आकाशवाणी या हम ऑल इंडिया रेडियो की बात कर रहे हैं, इसके माध्यम से जितने भी जो राष्ट्रीय या क्षेत्रीय स्तर पर या स्थानिक स्तर पर, स्थानीय स्तर पर जो है वो देश के विभिन्न भागों में, विभिन्न क्षेत्रों में कई प्रकार के कार्यक्रमों का प्रसारण जो है वो किया जाता है। तो आधुनिक युग में हम देखते हैं कि उपग्रह संचार या इंटरनेट जैसे माध्यमों से हमने अपनी संचार प्रणाली को बहुत आगे बढ़ाया है। तो हम देखते हैं कि हम कैसे-कैसे विकास की तरफ आगे बढ़ते गए। तो उसमें है 1844 में तार का जो आविष्कार किया गया सैमुअल मोर्स के द्वारा, इसने पूरी संचार प्रणाली में एक क्रांति ला दी। इसके बाद 1875 में हम देखते हैं इसमें ग्राहम बेल के द्वारा टेलीफोन का आविष्कार किया गया और ये संदेश के माध्यम को इसने टेलीफोन ने बहुत ही सरल बना दिया कि हम एक नंबर दबाएं और दूसरे व्यक्ति तक, दूसरे देश या दूसरे राज्य तक जो है वो हमारी बात पहुंच जाती है, हमारा संदेश पहुंच जाता है। इसके बाद हम आते हैं रेडियो आविष्कार की। तो मार्कोनी ने रेडियो का आविष्कार करके बेतार माध्यम को जन्म दिया और इन श्रव्य माध्यमों के अतिरिक्त टीवी जैसे जो दृश्य माध्यम हैं उनका भी जन्म जो है वो मनोरंजन का मुख्य साधन बन गया। अब लोग सिर्फ, सिर्फ संदेश को ही एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए इन माध्यमों का प्रयोग नहीं करने लगे, अब वो अपने मनोरंजन के साधन के रूप में भी इन माध्यमों से मनोरंजन का उनका एक ये माध्यम बन गया।
डाक संचार। भारत में वर्तमान डाक प्रणाली का आरंभ अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में सत्रह ईस्वी में हुआ, लेकिन आम लोगों के लिए डाक सेवा का आरंभ अठारह में किया गया था। इसके पूर्व इस सेवा का उपयोग केवल सरकारी कार्यों के लिए ही होता था। पहला डाक टिकट अठारह ईस्वी में कराची में जारी किया गया था। भारत में डाक सेवाओं का निर्धारण इंडियन पोस्ट ऑफ़िस अधिनियम 1988 के अंतर्गत किया जाता है और इस अधिनियम के द्वारा सरकार को देश में पत्रों को जमा करने, ले जाने तथा पहुँचाने का एकाधिकार प्राप्त है।
भारत का डाक संचार तंत्र विश्व का सबसे बड़ा संचार तंत्र है। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश भर में कुल तेईस हज़ार तीन सौ चवालीस डाकघर थे, जिनमें शहरी क्षेत्रों में 4160 और ग्रामीण क्षेत्रों में उन्नीस हज़ार एक सौ चौरासी डाकघर थे। और वर्तमान में डाकघरों की संख्या पूरे देश में एक लाख पचपन हज़ार छः सौ निन्यानवे है। इस प्रकार हम देख रहे हैं कि आज़ादी के बाद से लेकर अब तक डाक नेटवर्क ने लगभग सात गुना की वृद्धि कर ली है। भारतीय डाक संचार तंत्र पार्सल, निजी पत्र व्यवहार तथा तार आदि सभी को संचालित करता है।
अगर हम प्रमुख संचार माध्यमों की बात करें तो इसमें हम देखते हैं दूरभाष है, इंटरनेट है और जनसंचार के अंतर्गत रेडियो, दूरदर्शन, समाचार पत्र, पत्रिकाएँ। और इसमें हम बात करें जो जनसंचार में प्रमुख रेडियो जो एक प्रमुख श्रव्य माध्यम है, तो उसमें हम देखते हैं कि रेडियो प्रसारण की जो शुरुआत शुरुआत है वो 1920 में हुई थी। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि जैसे दूरदर्शन है, तो हमने कहा ना कि दूरदर्शन का जैसे ही आविष्कार हुआ तो इसके माध्यम से ये द्रव्य और दृश्य और श्रव्य माध्यम बन गया और शिक्षा या शैक्षणिक जो संदेश हैं या शैक्षणिक प्रसारण के अलावा बहुत से मनोरंजन के साधन के रूप में भी ये जो टेलीविज़न है वो लोगों के द्वारा प्रयोग किया जाने लगा। तो यदि हम बात करें कि पहले टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई तो हम देखते हैं।
संचार माध्यम का एक की एक महत्वपूर्ण कड़ी है। दूरसंचार तंत्र में भारत एशिया महाद्वीप में एक सम्मानजनक स्थिति रखता है। भारत में नगरीय क्षेत्रों के अतिरिक्त ग्रामीण क्षेत्रों में भी व्यापक रूप से दूरसंचार सेवा दूरभाष के माध्यम से सूचनाओं के प्रसार को आधार स्तर से उच्च स्तर तक समृद्ध करने के लिए भारत सरकार की दूरसंचार सेवा विभाग, जो वर्तमान में हम जिसे बी एस एन एल के नाम से जानते हैं, के अथक प्रयास के द्वारा किए गए हैं। देश के प्रत्येक गाँव में 24 घंटे एसटीडी की सुविधा के लिए सैटेलाइट के माध्यम से भी एक विशेष प्रबंध किया गया है और वर्तमान में मोबाइल क्रांति से संपर्क की गुणवत्ता जो है वो और ज़्यादा बढ़ गई है। यह सब सूचना संचार एवं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के विकास से ही संभव हो पाया है। अब हम देखते हैं दूरदर्शन। सार्वजनिक सेवा प्रसारण दूरदर्शन विश्व के सबसे बड़े टेलीविज़न नेटवर्क में से एक है। दूरदर्शन का पहला प्रसारण 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को प्रयोगात्मक आधार पर आधे घंटे के लिए शैक्षणिक और विकास कार्यक्रमों के लिए किया गया था। आकाशवाणी के भाग के रूप में देश में टेलीविज़न सेवा की नियमित शुरुआत दिल्ली में 1965 ईस्वी में।
मुंबई में उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, कोलकाता 1975 ईस्वी में और चेन्नई 1975 ईस्वी में हुई हैं। दूरदर्शन की स्थापना भारत में 15 सितंबर 1976 को हुई और इसके बाद रंगीन प्रसारण की शुरुआत नई दिल्ली में उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में एशियाई खेलों के दौरान हुई थी और जिसके साथ देश में प्रसारण क्षेत्र में एक बड़ी क्रांति आ गई और इसके बाद से ही दूरदर्शन का तेज़ी से विकास हुआ। सिनेमेटोग्राफ अधिनियम उन्नीस सौ बावन के तहत केंद्रीय चलचित्र प्रमाणन बोर्ड की स्थापना की गई, जिसे central board of film certification कहा जाता है। भारत में सार्वजनिक प्रदर्शन के लिए भारतीय व विदेशी फ़िल्मों का प्रमाणन करता है। इस बोर्ड में एक अध्यक्ष और 25 अन्य गैर सरकारी अधिकारी होते हैं। इस बोर्ड का मुख्यालय मुंबई में है और इसके नौ क्षेत्रीय कार्यालय बेंगलुरु, मुंबई, नई दिल्ली, कोलकाता, हैदराबाद, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम, कटक, गुवाहाटी में है। तो ये हो गए हमारे संचार के जो साधन हैं, जिसमें व्यक्तिगत संचार और जनसंचार शामिल है। और हमने देखा कि प्रत्येक संचार के साधनों का विकास किस स्तर पर हुआ और कब कब किया गया। इसमें जो भी छोटे प्रश्नों के रूप में आपको बताए गए हैं, अंदर से जो तिथियाँ हैं और साथ ही साथ वो कब विकसित हुआ है, ये सभी प्रश्नों छोटे प्रश्नों के रूप में आपको तैयार करना है। और अगर बड़े प्रश्नों के रूप में आपसे पूछा जाए कि संचार के अंतर्गत संचार के प्रमुख व्यक्ति संचार के साधन कौन-कौन से हैं, तो उस रूप में भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, या जनसंचार के कौन-कौन से माध्यम हैं, तो उसमें आपको रेडियो, टेलीविज़न या जिसे हम दूरदर्शन, समाचार पत्र एवं पत्रिकाएँ और साथ ही चलचित्र, इनका विस्तृत रूप से इन्हें एक्सप्लेन करना है।
फिर जैसे ही उपग्रह उपग्रह या सैटेलाइट का जो आविष्कार है वो पहले संयुक्त राज्य अमेरिका, सोवियत संघ के द्वारा किया गया। और हमारे भारत में यदि हम बात करें तो भारत में इस उपग्रह के माध्यम से संचार की जो शुरुआत है या उपग्रह की जो शुरुआत है वो कब की गई?
उपग्रह संचार की हम बात कर रहे हैं कि वर्तमान में आधुनिक युग में उपग्रह संचार जो है उसका एक विशेष स्थान है। संसार में अंतरिक्ष शोध एवं प्रयास सबसे पहले संयुक्त राज्य अमेरिका एवं पूर्व सोवियत संघ में किए गए थे, इस बात को हमने देखा था और इन देशों ने उपग्रहों को अंतरिक्ष में भेजने का सफल प्रयास भी किया, जिससे बहुत से वैज्ञानिक तत्व सामने आए और संचार सुविधाओं का विस्तार हुआ।
यदि हम भारत की बात करें तो हम देखते हैं कि भारत में अंतरिक्ष प्रयासों का एक मुख्य लक्ष्य यह है कि यहाँ दूरदर्शन एवं दूरसंचार उपग्रहों के माध्यम से लोगों तक पहुँचाए जाए। भारत की उपग्रह टेक्नोलॉजी में सबसे पहली पहल जो है वो 1975 ईस्वी में ही हो गई थी, जब 19 अप्रैल 1975 को आर्यभट्ट उपग्रह पूर्व सोवियत संघ के इंटरकॉस्मोस रॉकेट द्वारा छोड़ा गया था। इसके बाद 17 जून उन्नीस को भास्कर ज़ीरो वन तथा 18 जुलाई को 18 जुलाई 1980 को भारत के कॉस्मोड्रोम श्रीहरिकोटा से रोहिणी उपग्रह का प्रक्षेपण किया गया था। और इसी प्रकार 20 जून 1981 को एक प्रायोगिक दूरसंचार उपग्रह Apple Aerial passenger payload experiment Ariane rocket द्वारा छोड़ा गया। 20 नवंबर 1981 को भास्कर टू का प्रक्षेपण हुआ, जो भास्कर वन की भांति ही एक दूर संवेदन उपग्रह था। 10 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को इनसैट वन ए उपग्रह का प्रक्षेपण हुआ और सितंबर उन्नीस सौ बयासी से उपग्रह के अंतरिक्ष में काम करना बंद कर दिया गया। इसलिए 30 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को इनसैट वन बी अंतरिक्ष शटल चैलेंजर के द्वारा छोड़ा गया। इनसैट वन बी से जो रेडियो है, टेलीविज़न और दूरसंचार, इनके माध्यमों में क्रांतिकारी क्षमता आई। अब हम टेलीविज़न पर जो मौसमी जानकारी है वो भी प्राप्त करते हैं और इसके साथ ही साथ आंधी तूफान की पूर्व सूचना भी प्राप्त हो जाती है। टेलीफोन तथा टेलेक्स आदि जो दूरसंचार के माध्यम हैं उसमें भी इसके द्वारा एक महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त की गई है।
जनसंचार के प्रमुख माध्यमों में आप रोज़ सुबह जब उठते हैं तो चाय की एक चुस्की के साथ आप समाचार पत्र जो है, आपके हाथ में समाचार पत्र एक प्रमुख माध्यम होता है जो पिछले दिनों में जो भी घटनाएँ हुई उनको आप तक पहुँचाने का। तो हम देखें कि देश में लगभग 100 भाषाओं में और बोलियों में समाचार पत्र का प्रकाशन किया जाता है।
और यदि हम देखें कि सर्वाधिक किस भाषा में, तो सर्वाधिक हिंदी भाषा में लगभग चौबीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस समाचार पत्रों और पत्रिकाओं का प्रकाशन किया जाता है। और उसके बाद पूरे देश में हिंदी के बाद अंग्रेजी और उर्दू का स्थान आता है, जिसमें विभिन्न माध्यमों से समाचार पत्र और पत्रिकाओं का प्रकाशन किया जाता है। तो बच्चों, हमने पूरी चर्चा कर ली परिवहन और संचार के प्रमुख साधनों में। आपको बोर्ड परीक्षा के हिसाब से तैयार करना होगा जो हमने परिवहन के अलग-अलग साधन पढ़े थे, चाहे वो स्थल परिवहन, जल परिवहन या वायु परिवहन की। तो आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे पाइपलाइन परिवहन के लाभ और हानियाँ कौन-कौन से हैं, रेल मार्ग के विकास से मुख्य रेल मार्ग का विकास करने के मुख्य उद्देश्य क्या-क्या थे, या भारत में जो नदी जल परिवहन है उनकी उसमें कौन-कौन सी कठिनाइयाँ हैं या उसकी कौन-कौन सी कमियाँ हैं। या आपको विस्तार में पूछा जा सकता है कि रेल परिवहन के विषय में एक विस्तृत चर्चा कीजिए या सड़क परिवहन पर विस्तार से चर्चा कीजिए। इन सब के अतिरिक्त छोटे प्रश्नों के रूप में हमने देखा था कि जो जल मार्ग हैं उनमें भी जो आंतरिक जल मार्ग हैं उनको वो राष्ट्रीय राजमार्ग के रूप में उन्हें बनाया गया है। तो अलग-अलग जो राष्ट्रीय राजमार्ग की हमने बात की थी, राष्ट्रीय जल मार्ग की हमने बात की थी, उन सभी जल मार्गों को कि वो कहाँ से कहाँ तक, नंबर एक, नंबर दो, इस रूप में आपसे सभी जल मार्गों के नाम जो है वो पूछे जा सकते हैं कि वो कहाँ से कहाँ तक संचालित होते हैं। इनके अतिरिक्त हमने सड़क परिवहन पर बात की थी, तो सड़क परिवहन में भी जो हमने देखा था राष्ट्रीय राजमार्ग, तो राष्ट्रीय राजमार्ग और राष्ट्रीय महामार्ग के विषय में भी आपसे पूछा जा सकता है, जैसे कि सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है और वो कहाँ से कहाँ तक जाता है। इनके अलावा हम बात करें संचार के साधनों में, तो ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं प्रश्न के रूप में कि रेडियो, रेडियो की शुरुआत कब हुई या ऑल इंडिया रेडियो की शुरुआत कब से हुई या इसका नाम बदलकर ऑल इंडिया रेडियो कब रखा गया, टेलीविज़न, टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई, इसका, इसके आविष्कारक कौन हैं। इन सब के अलावा बड़े प्रश्न के रूप में आपसे पूछा जा सकता है कि जनसंचार के प्रमुख माध्यम कौन-कौन से हैं, इस पर एक विस्तृत चर्चा कीजिए। तो बच्चों, इन सभी प्रश्नों को आपको इस तरह से, इस चैप्टर को आपको इस तरह से तैयार करना है और आपको ये कोशिश करनी है कि जब आप सड़क परिवहन के अंतर्गत राष्ट्रीय महामार्ग के विषय में आपसे प्रश्न पूछे जाएं तो आप जहां तक संभव हो मानचित्र के प्रयोग के माध्यम से इस उत्तर को देने की कोशिश करेंगे। तो आज का ये आपका चैप्टर हो गया परिवहन एवं संचार।